हेलो एवरिवन इन दिस वीडियो वी विल डिसकस डैविड विलियम सन का एक फेमस प्ले जिसका नाम है दा रिमोव लिस्ट और यह पब्लिश हुआ था 1971 में इस प्ले में हम देखेंगे कि किस तरह से दो इंस्पेक्टर या दो पुलिसमान अपनी पावर और अथार्टी का मिस्यूज करते हैं और डोमेस्टिक वाइलेंस भी करेक्टर के तुरू शो किया जाएगा इस प्ले में डेविड विलियम सन ऑस्ट्रेलिया के उस टाइम के इन्वोर्मेंट को शो करते हैं सुसाइटी को शो करते हैं उस टाइम पे जो सिचुएशन थी वो उन्होंने अपने करेक्टर के थूरू प्रूफ करने की कोशिच की है बात करते हैं डेविड की सो ही वास on 24th February 1942 Melbourne Australia में इनका बॉर्ण हुआ था ये एक प्ले राइटर थे स्क्रीन राइटर थे इनका जो लिखने का जॉनरा था वो बेसिकली लिखते थे त्रेटर पे फिल्म पे और टेलिविजन पे इस वीडियो में हम इनके कुछ फेमस अवर्ड की बात करेंगे और समरी की बात करेंगे तो स्टार्ट करते हैं अवर्ड से की जो इनको कौन-कौन से फेमस अवर्ड मिल चुके हैं इनको ब्रिटिस जॉर्ज डिवाइन अवर्ड मिला था 1971 में इनको बेस्ट स्क्रिप्ट अवर्ड मिला है इनके वर्क दा रिमोव लिस्ट के लिए 1972 में ये जो नोवल ये जो प्ले है ये पब्लिश हुआ था 1971 में और इसी प्ले की स्क्रिप्ट को देखते हुए डेविट को 1972 में इनको बेस्ट स्क्रिप्ट अवार्ड मिला था 2005 में इनको जेसी विलियम्स अवार्ड भी मिल चुका है अब हम बात करते हैं इसके कुछ करेक्टर की जो इस प्ले के कुछ मेंन करेक्टर्स हैं वो हैं नेवली रोस, डेन सिमोंडस, दारिमोवलिस्ट, कैट मैंशन, फियोना कार्टर और कैनी यह की कुछ important characters हैं जो इस पूरे play में आपको दिखाई देंगे और इन characters के through ही डेविट विलियम्सन ने Australian society को शो किया है उनके nature को शो किया है, उस time के violence को शो किया है और misuse जो लोग करते थे power का उसको भी शो किया है play begins with the location of the police station, ये जैसे ही play start होता है वो location है police station की और यह police station है Melbourne Australia में तो no doubt यहाँ पे जब Australia play की बात कर रहे है तो यह जो situation है जो place है यह वही की है और यहाँ पे story क्या होती है starting कहां से होती है a new police constable joined this police station after a long training आपको पता होगा कि जो police man होते है इनकी एक training होती है और उसकी बाद ही कहीं पे यह join करते है इनको कहीं पे destination दिया जाता है तो इसी तरह से एक police man यहाँ पे join करता है जिसका नाम है Neville Rose जो Neville Rose है वो join करता है और मिलता है अपने senior officer से जो की old और experience है और उनने job में काफी साल बिता दिये हैं उनका नाम है Dan Simondas Neville Rose and Dan Simondas बोथ आर in the same post बट दोनों का जो behavior है जो दोनों में difference है वो बहुत जादा है अब यहाँ पे difference इस तरह से भी देख सकते है कि एक किसी ने as a fresher join किया है जॉब को और दूसरे Dan Simondas को एक experience है उस field में और वो एक senior officer है बोथ have different personality दोनों की personality बहुत जादा different है जहाँ पे अगर हम Neville की बात करें तो बहुत calm है, inferior है और बहुत hesitate करता है अपनी चीजों को बताने के लिए उसके अंदर confidence की कमी है वहीं पे Dan Simondas जो है वो बहुत confident है अपनी बातों के लिए और थोड़ा सा aggressive है comparison to Neville Rose Dan Simondas जैसे ही Neville Rose वहाँ पे join करते हैं उनके बारे में information collect करते हैं पहले तो उनकी qualification हो उसके बाद उनके family background के बारे में पूछना शुरू करते हैं Neville है वो बहुत जादा inferior है और कहीं न कहीं डरा हुआ है वो अपनी information देने से हिचकिचाता है वो हिचकिचाता है ये information देने से कि जो उसके father है वो coffin maker है coffin maker ये जो Christian में बोलते हैं जो कबर को बनाते हैं तो वो यही काम करते हैं नेवले के father लेकिन वो information Dan Simondas को देने में उसे hesitation फिल होती है अब इन दोनों का communication चल ही रहा होता है इतने में दो जो woman है वो आती है अब जो दो woman है ये नया character है हमारा cat mansion और Fiona Carter ये दोनों बहने हैं sisters है and they are coming for a complaint ये complaint लेके आई हुई है और complaint किसके against है Fiona के husband Kenny ये जो Kenny करेक्टर है हमारा ये Fiona का husband है और complaint इसी क्या against है in the starting of the play I told you कि ये जो play है ये violence को show करता है तो जो Fiona का husband है Kenny वो इसको मारता है इसको गाली देता है या फिर आप कह सकते हैं abusing और violence को दिखाया गया है इसके through ये बहुत ज़्यादा abusive है और violence है अपनी wife को लेके और society में भी इसका कोई respect नहीं करता क्योंकि जो इसका behavior है वो ऐसा ही है अब यहाँ पे जो दुरों sisters का behavior है और दुरों sisters की जो personality है cat mention और Fiona Carter की वो side by side इसको compare किया है writer ने ने नेवले रोस और डैंसी मॉंडस के बीच में जैसे कि नेवले जो था वो hesitate है और inferior है confident नहीं है लेकिन डैंसी मॉंडस confident है वो अपने काम को लेके या normally भी इसी तरह से जो cat mention है वो बहुत confident है powerful है rich दिखती है और जो Fiona है वो डरी हुई है उसका कोई confidence level नहीं है वो कहीं न कहीं अपनी sister के through ही अपनी बातों को पहुचाती है अब यहाँ पर reason अगर हम देखे तो जो cat mention है उसका जो family life है या जो life उसके husband के साथ है वो बहुत अच्छी है लेकिन जो Fiona Carter है उसकी उसके husband के साथ जिसका नाम है Kenny उसकी जो married life है वो भी अच्छी नहीं है और वो violence का सामना कर रही है कहीं न कहीं एक तरह से दब चुकी है अपनी complaint को तो जो simondas है dan simondas जो senior officer है वो बोलते है नेविले रोस को कि तुम्हारा अभी नया joining है और इस case को तुम ही deal करोगे लेकिन यहाँ पर problem होती है cat mention जो की sister है Fiona की वो चाहती है कि simondas इस case को deal करें और वो उनको बोलती है कि इस case को आप ही deal करें परस्नली अब simondas agree हो जाता है cat mention की बातों से और वो agree क्यों हो जाता है क्योंकि जो simondas है वो characterless type इंसान है और वो इन दोनों लड़कियों को जब देखता है दो महिलाओं को जब देखता है कही ना कहीं वो sexually attract हो जाता है और वो सोचने लगता है कि अगर उसने case में अपना interest दिखाया और उसका case short out हो जाएगा तो इन दोनों sisters में से किसी ना किसी के साथ वो अपनी sexual desires को fulfill कर लेगा इसलिए simondas उस case को handle करने लग जाता है नेविले रोस को छोड़ देता है उसको बोलता है कि वो खुदी handle करेगा अब जो fiona है वो बताती है कि किस तरह से violence marpit उनके उसके husband Kenny के साथ Kenny ने उसके साथ किया है तो जो simondas है वो बोलता है कि उसको कुछ proof चाहिए इसके लिए तो जिस simondas है वो photos लेता है Fiona के back की जहां पे कुछ rashes के निशान होते हैं जो scars के निशान होते है बीटिंग ओफ जब किसी को मारते हैं तो उस तरह से red लाल रंग के निशान पढ़ जा और बोलता है कि इस photos के through जो case है वो solid हो जाएगा और Kenny को punishment मिल जाएगी अब जो play है वो police station से shift होके एक रास्ते में चला जाता है जब Fiona Fiona अपनी बहन cat mansion के साथ घर की तरफ जारी होती है तो बताती है Fiona कि उसने कुछ furniture खरी दे थे जो उसने अपने पैसों से खरी दे थे और व उनों plan करते हैं कि जो Kenny है वो जब pub जाएगा drink करने के लिए तो उस वक्ति ये उसके घर में removalist को भेजेंगे जिससे वो जो समान है वो ले आए जो furniture है वो ले आए जब हमने play को start किया था तो इसके characters की बात की थी और उसमें एक character हमने लिखा था the removalist अब यहां पर जो the removalist है यह उन लोगों के लिए use किया गया है जो आके इन furniture को उठाएंगे या फिर जो कुछ करते नहीं जो सिर्फ देखते रहते हैं यहां पर जो furniture को उठाने का काम करेंगे उनी को the removalist से present किया गया है तो जो cat mention है और fiona है वो removalist को बोलती है कि वो जब जैसे ही canny pub में जाएगा तो तुम जाके furniture को ले आना लेकिन यहां पर जो situation है वो थोड़ी ऐसी हो जाते है कि canny जल्दी आ जाता है और canny के आने के बाद ही जो removalist है वो आते हैं और removalist को पता नहीं होता कि canny को बताना है या नहीं और वो canny से बोलते है कि हमें यहां पर जो furniture है उनको लाने के लिए बोला गया है और canny गुसे में अपने डोर को बंद कर देता है अब situation थोड़ी सी change होती है play shift होता है जो दो officers थे वो दोनों आते हैं और डोर को फिर से नौक करते हैं और canny डोर open करता है और जैसे ही वो डोर open करता है दोनों मिलकर canny को tie कर देते हैं एक chair के साथ बांध देते है canny को रोस है वो help करता है removalist की furniture को shift करने में इतने में cat mention और Fiona दोनों आ जाते हैं अब यहां पर जो cat है उसकी थोड़ी सी qualities की बात कर लेते हैं जो cat mention है वो खुद males के towards attract है और उसका अपने husband को छोड़ कर कई इंसानों के साथ relations रह चुके हैं यहां पर relation का मतलब हम सीधा physical relation की बात कर रहे हैं तो इसी तरह की किसी relation के बीच में बात करती हुए जब इसको simondas पकड़ लेता है तो simondas कहीं न कहीं इस पर अपना aggression दिखाता है इसकी वज़ा कुछ भी हो सकती है यह कि उसने अब तक simondas में interest नहीं दिखाया या फिर यह कि simondas नहीं चाहता है कि उसका घर पे वहाँ पे रोस बचता है वो कैनी को एक कमरे में ले जाता है उसे गालियां देता है और उसे मारता है अब यहाँ पे देख सकते हैं जो हम कहते हैं कि जो करप्शन को शो करता है या फिर पावर को negative तरीके से यूज करता है वो यहाँ पे जो नेविले रोस के से दिखाया है डैविड विलियमसन ने यहाँ पे उसको इतना जादा मारता है कि जब रोस उस कमरे से बाहर आता है तो उसकी बॉड़ी पे खून लगे होते हैं इसका मतलब कि उसने उसको फिजिकल इतना जादा मारा है कि वह अधमरी कंडिशन में हो चुका है अब पे ब्लड ही ब्लड है क्योंकि उसको इस तरह से नेविले रोस ने उस पे अटेक यहाँ पर जो सिमोंडर्स है वो बोलता है यह सब सिचुएशन को देख के नेविले रोस को कि अगर किसी को इसके बारे में पता चलेगा तो दोनों ओफिसर्स को सस्पेंड कर दिया इस बात पर कैनी एगरी करता है लेकिन कैनी की सिचुएशन इतनी खराबती कि उसकी डेथ हो जाती है अब डेथ के बाद जो सिमोंडर्स और नेविले रोस है दोनों की कंडिशन खराब हो जाती है क्योंकि अगर यह बात घर से बाहर जाती तो दोनों ओफिसर्स को यह तो कर लिया जाता या न दो इनको Tacom man is a coda of in common बनाता है यहाँ पे करफशन को और किस Warszets को पने जो और दी गई है उसको मिस्यूस करते हैं दोनों प्लान बनाते हैं कि दोनों एक दूसरे को हर्ट करेंगे और इतना हर्ट करेंगे कि कहीं न कहीं से ब्लड जैसी सिचुएशन हो जाए और यह प्रूफ कर देंगे कि पहले कैनी ने उन पर अटेक किया था जिसके बचाओ में उन टाइटल है दर इमोवलिस्ट यह क्यों रखा गया है और देखेंगे कि जो इतना क्यों हाइलाइट किया है कि इसको टाइटल ही बना दिया है डैविड विल्यमसन ने जो रिमोवलिस्ट होते हैं वो प्रेजन करते हैं एवरी मैन मतलब कोई भी इंसान जो बैठा रहता है और कभी भी बोलता नहीं है who sits on the fence fence का मतलब होता है boundary पर यहाँ पर अगर दूसी तरीके से देखें कि जब play को कोई play जब start किया जाता है या perform किया जाता है stage पे तो जो audience होती है वो भी रिमोवलिस्ट की तरह ही होती है जो कुछ भी नहीं बोलती चैपले में कुछ भी होता रहे यह जो टाइटल है यह नॉर्मली जो डैविड विलियमसन है इन्होंने शो किया है दोनों को एक तो अपने नोवल के रिमोवलिस्ट को और दूसरे जो stage पे perform होता है जो audience होती है उनको कोई मतलब नहीं होता कि play के अंदर क्या चल रहा है play के अंदर कोई किसी को मार रह है वहां पर कोई party enjoy कर रहे हैं या फिर कोई वहां पर lover अपनी beloved को propose कर रहे है इन सब चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता बेसिकली यह वो अब बात करते हैं डैविड विलियमसन के कुछ important plays की जैसे कि हमने डिसकस किया था कि इनके important plays को भी discuss करेंगे तो इसमें कुछ important है the coming of stroke यह इन्होंने 1970 में publish हुआ था इनका और जो काफी famous हुआ था next play है इनका the removalist इसको बताने की जरूत नहीं कि the removalist इनका ऐसा play है जो बहुत ज्यादा famous हुआ था और the removalist के लिए ही इनको best script award मिला था 1972 में उसके बाद इनका जो play है वो है dawn's party यह इन्होंने लिखा था 1971 में publish 25 में publish हुआ था और जो दा department play है वो भी कहीं ना कहीं एक तरह से जो power है जो corruption power है इसी को show करता हुआ एक play है बात करते हैं अब इनकी कुछ themes को की जो यह play है the removalist इसकी क्या important themes है और David Williamson ने इस play के थ्रू कौन कौन से themes को दिखाने की कोशिश किये Australian society को किस तरह से present किया है तो यहां पर basically बात की गई है violence की example के लिए हम देख सकते हैं violence किसके बीच में Fiona और Kenny Kenny ने किस तरह से Fiona पर कह सकते हैं मार पीट की उसको और इस तरह मजबूर कर दिया कि वो जाकर उसकी complaint लिखवाए और बीच में no play में हम देखते हैं कि उसकी backpack कुछ scars के निशान है जो की proof करते ह कि जो Kenny है उसका nature कितना violence full है उसकी wife के लिए Fiona के लिए violence को हम देख सकते हैं police man और Kenny के relation में कि किस तरह से दोनों police man ने Neville Rose और Simondas में मिलकर Kenny को इस situation तक पहुचा दिया कि उसकी death में power का misuse करते वे भी दिखाया गया है कि किस तरह से police man से अपनी power का misuse करते वे Kenny को death तक है उसको punishment नहीं मिलनी चाहिए पर इस तरह की punishment अगेंस्ट है रूल के इस प्ले के थूर डैविड विलिमस ने दिखाया है कि ऑस्ट्रेलिया में भी जो women को हमेशा दबाया गया है और जो violence है वो women's के साथ होता आया है इसमें corruption को no doubt present किया गया है police man's के थूर तो इस तरह से यह जो play है हमारा darimovilist यह खत्म हो जाता है friends मिलते हैं नई वीडियो में इसके साथ ही आप playlist हमारी playlist को visit कर सकते हैं for novels, poetry, drama, short stories के लिए if you like the play, like, share and subscribers, be with us, goodbye and take care friends